जब भी किसी को आर्थि तंगी होती है तो पैसे का अरेंजमेंट करने के लिए लोगों को सबसे पहले परस्नल लोन लेना ही सूचता है। ऐसे में लोन लेने के लिए लोग ऐसे बैंक तलाशते हैं जो कम बयाजदरों में लोन महीया करा सके। इस वीडियो के मादिम से हम आपको बताएंगे कि कैसे और किन-किन बैंकों में कम बयाज़दरों से लोन रहा है, जहां आप लोन लेने के लिए एपलाई कर सकते हैं। सरकारी बैंक पर्सनल लोन के मामले में अभी भी प्राइवेट बैंकों के तुलना में कम बयाज़दर पर पर्सनल लोन दे रहे हैं। सरकारी बैंक और प्राइवेट सेक्टर बैंक त्वारा ओफर किये जाने वाले सबसे सस्ते पर्सनल लोन का अंतर करीब 169 आधार अंका है। यदि आप पर्सनल लोन लेने की सोच रहे हैं और आप जानना चाते हैं कि कम से कम बैयाज़दरों में आप लोन उठा सकें ये दो प्राइवेट बैंक दे रहे हैं सबसे सस्ते बैयाज़दरों पर पर्सनल लोन यूनियन बैंक ऑफ इंडिया उफर करता है ये बैंक 5 साल के रिए 5 लाख रूपए के पर्सनल लोन पर 8.9 फीसदी की दर से बैयाज़ लेता है पंजाब न aliment दूश्य नंबर पर पंजाब निश्छल बैंक इसे 5 लाक रूपए का पर्सनल लोन के लिस्टमें के बूल दो ही बैंक प्राइविट सेक्टर के हैं ये फेडरल बैंक और सबसे सस्ता पर्सनल लोन देरेवाले बैक। लोन लेने के दोड़ा इन बातों का रखें त्यार साफधानी के साथ बैंक चुनें ब्यायदर की गड़ना करें जीरो फीसदी इमाइए स्कीम के चहांसे में ना आए अन्य चार्ज को भी देख लें परसनल लोन की लागत चेक कर लें समय से पहले लोन को बंद करने के विकल् बढ़ाया जा सकता है इस लोन को आप समय से पहले भी पूरी तरह चुका सकते हैं हालाकि इसके लिए आपको चार फीसदी क्लोजर चार्ज भढ़ना होगा एग्रिगेटर पोर्टल पर जाकर सस्ता लोन चुने सबसे सस्ते बैयाज पर परसनल लोन की तलाश में अगर आप पांच बैंक में पता करेंगे तो वो सभी आपका क्रेडिट स्कोर चेक करेंगे आपका credit score ही बताता है कि आपको loan देने में अधिक खत्रा तो नहीं है आप जितने bank के पास जाएंगे संदेश ये जाएगा कि आपको personal loan की सक्त जरूरत है इसे आपके credit score को नुकसान पहुँचेगा personal loan लेने के लिए आप internet पर मौझूद loan aggregator portal पर जाकर सस्ता loan चुने इसके लिए आपको कोई fees भी नहीं देनी होगी समय की भी बच्चत होगी और आपका credit score खराब नहीं होगा आपके business का सच्चा साथी